सुबह का नाश्ता हो या फिर हो हल्की फुल्की भूख या फिर बच्चों को देना है टिफ़िन में कुछ हेल्दी सा, टेस्टी सा, तो ये नाश्ता आप एक बार ज़रूर से ट्राई करें, जो बहुत कम टाइम में और बहुत कम इंग्रेडिएंट में बनकर तैयार हो जाएगा। तो वीडियो अगर आज की पसंद आती है तो वीडियो को ज़रूर से लाइक करें। तो चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ पर हमने आधा कटोरी सूजी ली है। तो आधा कटोरी सूजी से हम इस नाश्ते को बनाकर तैयार करेंगे। आप ज़्यादा बनाना चाहते हैं तो सूजी की क्वान्टिटी आप डबल कर लें। दो चम्मच यहाँ पर बेसन ऐड करेंगे। एक कटोरी यहाँ पर पानी लिया, आधा पानी इसमें ऐड कर देंगे। इसको अच्छे से मिक्स करेंगे कि इसमें कोई भी गांठें, कोई भी लम्स बिल्कुल भी ना रहे। तो ये नाश्ता जो हम बिना दही के बनाकर तैयार करेंगे, इसमें दही बिल्कुल भी हम ऐड नहीं करेंगे। तो यहाँ पर इसमें थोड़ा पानी और ऐड करेंगे, बैटर थोड़ा सा गाढ़ा है ये। तो यहाँ पर पहले आप थोड़ा थोड़ा ही पानी इसमें ऐड करें, तो ये थोड़ा गाढ़ा लग रहा है तो थोड़ा पानी और इसमें ऐड कर देंगे, उसको अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो बैटर यहाँ पर हमारा कंप्लीट है। इसी तरह का बैटर हमें चाहिए। यहाँ पर दो से तीन चम्मच जितना पानी और इसमें बचा है। अब इसको लिड से कवर करके पाँच से सात मिनट के लिए छोड़ देंगे। अब जिन कटोरी में हम इस नाश्ते को बनाएंगे उनको ऑयल से ग्रीस कर लेंगे। आप चाहें तो यहाँ पर बड़ी कटोरी में बना सकते हैं या फिर इस तरह की छोटी कटोरी हो तो उनमें भी आप इस नाश्ते को बना सकते हैं। तो ये लग दिखने में बहुत अच्छा लगता है और बच्चे इसे बड़े शौक से ले जाते हैं। तो यहाँ पर हमने ऑयल से अच्छे से कटोरी को ग्रीस कर दिया और यहाँ पर बैटर भी हमारा अच्छे से कंप्लीट हो चुका है, सूजी अच्छे से फूल चुकी है। अब इसमें यहाँ पर एक चम्मच जितनी हमने पिसी हुई चीनी ऐड की है। इस चीनी से ये मीठा नहीं होगा पर इससे टेस्ट बहुत अच्छा आएगा। स्वाद अनुसार नमक ऐड कर देंगे। एक चम्मच यहाँ पर कुकिंग ऑयल ऐड कर देंगे और थोड़ा सा चिल्ली फ्लेक्स ऐड कर रहे हैं। यहाँ पर सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर देंगे पहले इसमें। तो इन चीज़ों को अच्छे से मिक्स करेंगे। अगर आज की वीडियो आपको पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर करें, अपनी फैमिली और फ्रेंड्स में इस वीडियो को ज़रूर से शेयर करें। तो यहाँ पर सारी चीज़ों को हमने अच्छे से मिक्स कर दिया है। तो इसमें यहाँ पर हम एक चम्मच जितना नींबू का रस ऐड करेंगे और दो पिंच यहाँ पर सोडा ऐड करेंगे। तो दोनों चीज़ों को हमें बिल्कुल एंड में ऐड करना है। यहाँ पर इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। अब इसमें यहाँ पर हम एक चम्मच जितना पानी और ऐड करेंगे। थोड़ा सा ये बैटर गाढ़ा लग रहा है हल्का सा। तो यहाँ पर जो बचा हुआ पानी था उसमें से हमने यहाँ पर एक चम्मच जितना पानी लिया है। तो पानी डाल के इसको अच्छे से मिक्स कर लिया है हमने। तो बैटर इसी तरीके का हमें चाहिए। अब इसको यहाँ पर कटोरी में डालते हैं। तो आधी आधी कटोरी हमें भरना है क्योंकि ये फूलेगा तो ये डबल हो जाएगा, तो ज़्यादा कटोरी हम इसकी बिल्कुल भी नहीं भरेंगे। और जिस बर्तन में हम इसको स्टीम कर रहे हैं उसको भी हमने गैस पर रख दिया। तो चलते हैं इनको स्टीम करते हैं। तो इस तरह से हमने जाली रख ली है यहाँ पर और इन कटोरी को इस जाली के ऊपर रखकर लिड से कवर करके यहाँ पर आठ से नौ मिनट के लिए छोड़ देंगे, क्योंकि ये नाश्ता छोटा है तो ये कम टाइम में स्टीम हो जाएगा। अगर बड़ी कटोरी में बना रहे हो तो ज़्यादा टाइम लगेगा। तो इसको यहाँ पर हाई फ्लेम पे हमने आठ मिनट के लिए छोड़ा था। तो आठ मिनट में नाश्ता अच्छे से स्टीम हो चुका है। तो नाश्ता हमारा यहाँ पर कंप्लीट है। सारे नाश्ते को यहाँ पर हम निकाल लेंगे। इस नाश्ते को यहाँ पर थोड़ा सा ठंडा होने देंगे। तो नाश्ता हमारा यहाँ पर हल्का हल्का ठंडा हो चुका है। तो इस नाश्ते को यहाँ पर हम कटोरी में से निकाल लेंगे। बहुत ही स्पॉन्जी और बहुत ही सॉफ्ट नाश्ता बनकर तैयार हुआ है। तो इस नाश्ते को बनने में ज़्यादा टाइम बिल्कुल भी नहीं लगता है। तो एक बार आप इस नाश्ते को ज़रूर से ट्राई करें। आप देख सकते हैं बहुत ही स्पॉन्जी, बहुत ही मुलायम नाश्ता बनकर तैयार हुआ है। तो सारा ही नाश्ता हम कटोरी में से इस तरह से निकाल लेंगे। चाहे तो आप इस नाश्ते को ऐसे ही ले सकते हैं। हम इस नाश्ते को हल्का सा रोस्ट करेंगे जिससे इसका टेस्ट काफ़ी बढ़ जाएगा।
तो आप देख सकते हैं काफ़ी स्पॉन्जी और काफ़ी फुला फुला nashta हमारा बनकर तैयार हुआ है। तो चलते हैं इसको रोस्ट कर लेंगे। तो यहाँ पर हमने फ्राई पैन में थोड़ा सा ही ऑयल लिया है, एक चम्मच जितना ऑयल लिया है छोटी चम्मच से। अब इसमें थोड़ा सा राई ऐड कर देंगे, थोड़े से करी पत्ते ऐड कर देंगे। अब इसमें यहाँ पर थोड़ी सी हम कश्मीरी लाल मिर्ची ऐड करें, तीखी कम होती है पर इससे जो टेस्ट काफ़ी अच्छा आता है। थोड़ा सा मैगी मसाला ऐड कर देंगे। तो अगर आप बच्चों को दें तो इस तरह से मैगी मसाला उसमें डालें तो काफ़ी अच्छा सा इसका टेस्ट बढ़ जाता है और बच्चे बड़े शौक से इसको 10 से 15 सेकंड के लिए इन मसालों को यहाँ पर अच्छे से पका लेंगे। इसके बाद जो हमने nashta बनाया था वो सारा ही nashta इसमें ऐड कर देंगे और 2 मिनट के लिए इस नाश्ते को अलटते पलटते अच्छे से रोस्ट कर लेंगे यहाँ पर। तो इसको यहाँ पर आप मीडियम फ्लेम पे ही रोस्ट करें अलटते पलटते। तो इस तरह से एक बार आप इस नाश्ते को ज़रूर से बनाएं, बहुत ही कम टाइम में। और देखा आपने आधा कटोरी सूजी से हमने इतना सारा nashta बनाकर तैयार किया है। तो इस तरह से सुबह की भाग दौड़ में या फिर हल्की फुल्की भूख में आप इस नाश्ते को बना सकते हैं। तो इस तरह से अलटते पलटते इसको अच्छे से रोस्ट कर लेंगे यहाँ पर। तो आपने देखा कि हमने दही का इसमें बिल्कुल भी इस्तेमाल नहीं किया है, सूजी और पानी से हमने इतना शानदार nashta बनाकर तैयार किया है। तो इसको यहाँ पर अच्छे से दबाते हुए भी हम इसको रोस्ट कर लेंगे और इस तरह से अलट दे पलट दे ताकि मसाले इस पर अच्छे से कोट हो जाए। तो nashta हमारा यहाँ पर कंप्लीट है। इस नाश्ते को अब हम निकाल लेंगे। तो देखिए हमारा मज़ेदार nashta यहाँ पर बनकर तैयार हो चुका है। इस नाश्ते को आप चाय चटनी केचप के साथ ले सकते हैं या फिर अपनी मनपसंद कोई भी चटनी के साथ आप ले सकते हैं। तो मैं इसको आपको तोड़ के दिखाती हूँ कि एकदम जालीदार और एकदम स्पॉन्जी हमारा nashta बनकर तैयार हुआ है। अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर से करें और इस रेसिपी के रिलेटेड आपका कोई भी सवाल है तो कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। मिलते हैं एक नई रेसिपी में नई वीडियो के साथ, जब तक के लिए थैंक यू सो मच. आज का जो nashta हम ट्राई करेंगे वो यहाँ पर बिना फ्राई किया हुआ nashta है, काफ़ी हेल्दी है, Tasty है। आप इसको सूजी चीज़ बॉल कह सकते हैं, जो बड़ों से लेके बच्चों तक को काफ़ी पसंद आएगी। तो काफ़ी हेल्दी nashta होने वाला है। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर कढ़ाई में हमने एक चम्मच जितना ऑयल लिया है और ऑयल गर्म होने के बाद इसमें हमने जीरा, राई और हरी मिर्ची ऐड कर देंगे। इनको यहाँ पर चलाते हुए अच्छे से सोटी कर लेंगे थोड़े से। तो यहाँ पर हमें इनको हल्का सा ही सोटी करना है। इसके बाद यहाँ पर हम दो कटोरी जितना पानी ऐड कर देंगे। तो आप कोई भी कप या कटोरी मेज़रमेंट कर लें यहाँ पर। तो यहाँ पर दो कटोरी हम पानी ऐड कर रहे हैं। तो अब यहाँ पर कुछ चीज़ें ऐड करेंगे। तिल ऐड कर रहे हैं एक चम्मच जितना और हाफ टी स्पून यहाँ पर हम चाट मसाला पाउडर, नमक स्वाद अनुसार डाल रहे हैं, हाफ टी स्पून चिल्ली फ्लेक्स और यहाँ पर धनिया ऐड कर देंगे। हमने इसमें चिल्ली फ्लेक्स का भी इस्तेमाल किया, हरी मिर्ची का भी इस्तेमाल किया। एक छोटे साइज़ का हमने कच्चा आलू लिया है, उसको ग्रेट करके इसको अच्छे से वॉश करके इसमें ऐड कर देंगे। अभी सारी चीज़ों को यहाँ पर अच्छे से मिक्स कर देंगे और इस पानी में अच्छे से बॉईल आने देंगे। तो इसको हमें अच्छे से मिक्स करना है पहले, इसके बाद इसमें अच्छा सा बॉईल आने देते हैं। अब इसमें यहाँ पर थोड़ी सी हमने हल्दी डाली है कलर के लिए, बहुत ही थोड़ी सी लिए हमने, ज़्यादा हल्दी का हमने इसमें इस्तेमाल बिल्कुल भी नहीं करना है। तो पानी में बॉईल आ चुका है। एक कटोरी हमने सूजी ली है, थोड़ी थोड़ी सूजी ऐड करेंगे। तो एक कटोरी आप सूजी लें तो दो कटोरी आपको पानी लेना है। इसी तरह से हमें मिक्स करना है। गैस की फ्लेम को हमें लो रखना है जब तक हम इस सूजी को अच्छे से मिक्स करेंगे।
तो यहाँ पर सूजी हमारी अच्छे से पक जाएगी। इस तरह से हम डबल क्वांटिटी में पानी लेंगे तो तो इसको हमें अच्छा सा मिक्स करना है लो फ्लेम पे ही। तो ये थोड़ी देर में अच्छे से थिक होने लगेगा। तो देख सकते हैं आप, ये अच्छे से थिक हो चुका है। तो इसको यहाँ पर देख सकते हैं आप, ये कढ़ाई अच्छे से छोड़ने लगा है। अब यहाँ पर गैस की फ्लेम को हम बंद कर देंगे और इसको लिड से कवर करके पाँच मिनट के लिए और ऐसे ही छोड़ देंगे। तो यहाँ पर लिड से कवर कर देंगे, गैस हमारा बंद है। तो पाँच मिनट के बाद इसको यहाँ पर हम प्लेट में निकाल लेंगे। तो पाँच मिनट के बाद इस तरह से प्लेट में निकाल लेंगे। अभी ये काफ़ी गर्म है तो इसको हम इस तरह से स्पेचुला से इस तरह से फैला देंगे या फिर इसको आप पंखे में रख के हल्का सा ठंडा कर सकते हैं। हम इसी तरह से इसको ठंडा कर लेंगे यहाँ पर। तो इसको अलटते पलटते डो के फॉर्म में तैयार कर लेंगे। अगर इसमें कोई गांठें होगा तो वो भी ख़त्म हो जाएगी। और इस तरह से इसको मिक्स करते हुए हम डो की फॉर्म में तैयार कर लेंगे। तो काफ़ी हेल्दी नाश्ता है। इस तरह से आप बच्चों के टिफ़िन बॉक्स में भी इस नाश्ते को बनाकर दे सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए हमने इसे डो की फॉर्म में तैयार कर लिया है। अब यहाँ पर हाथों पे थोड़ा सा ऑयल लगाएँगे और यहाँ पर इसमें से थोड़ा सा डो लेंगे हम और इस तरह से इसको चपटा कर लेंगे। अब इसमें यहाँ पर हम थोड़ी सी चीज़ की स्टफिंग रखेंगे अंदर। तो आप चाहें तो इसको ऐसे ही बना सकते हैं। चीज़ ऐड करने से इसमें काफ़ी अच्छा सा टेस्ट आता है और बच्चे बड़े खुशी खुशी इस नाश्ते को खा लेंगे। तो इस तरह से इसको पैक कर देंगे। हाथों की मदद से इसे और अच्छे से गोल गोल कर देंगे ताकि ये अच्छे से पैक हो जाएगा। तो देख सकते हैं आप, एक बॉल हमारी बनकर तैयार हो चुकी है। इस तरह से हाथों में थोड़े से तिल लेंगे और इस तरह से रोल कर देंगे ताकि ऊपर से तिल जो होंगे वो काफ़ी अच्छे से क्रंची होंगे। तो बहुत ही शानदार नाश्ता बनकर तैयार होगा। इसी तरह से हमने सारा ही नाश्ता बना लिया। तो यहाँ पर हमने इस तरह से अप्पे पेन लिया, इनमें थोड़ा थोड़ा ऑयल ग्रीस कर देंगे। इस तरह से ये बहुत ही कम ऑयल में एकदम हेल्दी नाश्ता बनकर तैयार होता है। तो आप चाहें तो इनको डीप फ्राई भी कर सकते हैं। तो इस तरह से एक ही बार में सारा नाश्ता बनकर तैयार हो जाएगा। तो इनको लो फ्लेम पे यहाँ पर स्टार्टिंग में पहले दो मिनट के लिए छोड़ेंगे। तो उनको आप लो फ्लेम पे ही पकाएं ताकि अंदर तक ये बॉल अच्छे से पक जाए। तो यहाँ पर दो मिनट हो चुके हैं, इनको यहाँ पर पलट देंगे। तो यहाँ पर सारे नाश्ते को हम अच्छे से पलट देंगे। तो बहुत ही कम टाइम में बहुत ही हेल्दी नाश्ता बनकर तैयार होता है ये। तो हमने यहाँ पर सारी बोल को अच्छे से पलट दिया, वापस से लिड से कवर करके दो से तीन मिनट के लिए छोड़ा है हमने। तीन मिनट के बाद इनको वापस से पलट देंगे। तो इस तरह से एक बेच को यहाँ पर पकने में सात से आठ मिनट लग जाएँगे टोटल। तो लो फ्लेम पे इनको पकाएँगे तो ये अच्छे से पक जाएँगे। तो इस तरह से इनको अलटते पलटते पका लेंगे और तो यहाँ पर वापस इनको लिड से कवर कर देंगे। तो अब यहाँ पर ये नाश्ता हमारा कंप्लीट हो चुका है। इस नाश्ते को अब हम निकाल लेंगे। तो आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छा सा कलर आ चुका है हमारे नाश्ते पे। तो यहाँ पर आठ मिनट लगेंगे एक बेच को यहाँ पर पकने में। तो सारे नाश्ते को इसी तरह से हम निकाल लेंगे। तो इस तरह से काफ़ी हेल्दी नाश्ता आप घर पर बना सकते हैं। इस तरह से बच्चों के टिफ़िन बॉक्स में इस नाश्ते को दे सकते हैं या फिर evening snacks इसको बना सकते हैं। तो यहाँ पर सारे नाश्ता हमारा कंप्लीट हो चुका है। इस तरह से आप इसको यहाँ पर केचप के साथ ले सकते हैं या फिर अपनी पसंदीदा कोई भी चटनी इसके साथ ले सकते हैं। इस तरह से इसमें चीज़ डालने से काफ़ी अच्छा सा टेस्ट आता है। तो अगर आज की वीडियो आपको पसंद आई हो तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करें। तो मिलते हैं एक नई रेसिपी में नई वीडियो के साथ। जब तक के लिए थैंक यू सो मच.
आज बनाएंगे सूजी के अप्पे जो काफ़ी हेल्दी है, Tasty और बहुत ही कम टाइम और बहुत ही कम इंग्रेडिएंट में बनकर तैयार हो जाते हैं। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करें। यहाँ पर एक कटोरी सूजी लेंगे, आधा कटोरी यहाँ पर दही का इस्तेमाल करेंगे और आधा कटोरी यहाँ पर पानी ले रहे हैं। पानी की हमें आगे और ज़रूरत लगेगी। दो चम्मच यहाँ पर बेसन ऐड कर रहे हैं। बेसन से इसमें अप्पे में बहुत अच्छा टेक्सचर आता है। अब इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करेंगे तो इसमें पानी की हमें और ज़रूरत है, तो इसमें आधी कटोरी पानी और ऐड करेंगे अब हम। तो यहाँ पर टोटल हमने एक कटोरी पानी का इस्तेमाल किया है। अब इसको यहाँ पर अच्छे से मिक्स करेंगे और एक इसका स्मूथ सा बैटर बनाकर तैयार कर लेंगे। तो इस बैटर को अच्छे से हमें यहाँ पर फेंटना है कि इसमें कोई भी गुठली, कोई भी लम्स ना रहे और एकदम स्मूथ सा बैटर बनाकर तैयार कर लेंगे इसका। तो ये झटपट से nashta बनकर तैयार हो जाता है। तो देख सकते हैं आप, बैटर हमें इसी तरह का चाहिए। बैटर हमारा कंप्लीट है। इसको यहाँ पर लिड से कवर करके पाँच से सात मिनट के लिए छोड़ दिया है। तो यहाँ पर पाँच से सात मिनट हो चुके हैं, सूजी अच्छे से फूल चुकी है। तो यहाँ पर इसको एक बार और फेंट लेंगे। उसके बाद इसमें यहाँ पर एक प्याज ऐड कर देंगे बारीक कट करके। तो आप जो भी वेजिटेबल इसमें ऐड करना चाहते हैं अपनी पसंदीदा वेजिटेबल ऐड कर सकते हैं। यहाँ पर थोड़े से स्वीट कॉर्न ऐड करेंगे, एक हरी मिर्ची ऐड कर रहे हैं। अब कुछ सूखे मसाले ऐड करेंगे, स्वाद अनुसार नमक और हाफ टी स्पून जितना चिल्ली फ्लेक्स ऐड कर रहे हैं और थोड़ा सा यहाँ पर चाट मसाला पाउडर ऐड करें, धनिया ऐड कर रहे हैं। तो इन सारी चीज़ों को यहाँ पर अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो इन्हें हमें अच्छे से मिक्स करना और झटपट से बनकर तैयार हो जाते हैं। इसमें ज़्यादा टाइम बिल्कुल भी नहीं लगता है और बहुत ही कम ऑयल में nashta बनकर तैयार हो जाता है। तो यहाँ पर बैटर हमारा यहाँ पर कंप्लीट हो चुका है। अब इसमें यहाँ पर एक तड़का लगाएंगे। तो यहाँ पर तड़का पिन में थोड़ा सा ऑयल गर्म किया है, जिसमें थोड़ा सी जीरे, राई और थोड़ा सा करी पत्ता ऐड कर देंगे। तो यहाँ पर ये तड़का हमारा कंप्लीट हो चुका है। इसको यहाँ पर बैटर में डाल देंगे। तो इस तड़के को लगाने से इसमें अप्पे में काफ़ी अच्छा सा टेस्ट आता है। तो इस तड़के को आप ज़रूर से लगाएं। तो तड़का डाल के इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे यहाँ पर। तो बैटर हमारा यहाँ पर कंप्लीट है। अब एंड में यहाँ पर बिल्कुल एक पिंच जितना हम सोडा ऐड कर रहे हैं खाने वाला, तो सोडा डाल के इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। सोडे इस तरह से अप्पे पेन ले लिया, इसमें थोड़ा थोड़ा सा ऑयल डाल देंगे और इसको यहाँ पर थोड़े से तिल ऐड कर देंगे। अगर आपको नहीं पसंद है तो तिल को आप स्किप कर सकते हैं। अब इसमें यहाँ पर थोड़ा थोड़ा बैटर ऐड कर देंगे। तो बहुत ही झटपट से nashta बनकर तैयार हो जाता है। अगर आज की वीडियो आपको पसंद आई हो तो वीडियो को ज़रूर से लाइक करें, अपनी फैमिली और फ्रेंड्स में इस वीडियो को ज़रूर से शेयर करें। तो यहाँ पर हम इस तरह से बैटर डाल देंगे इसमें थोड़ा थोड़ा और यहाँ पर हमने सब में डाल दिया। अब यहाँ पर इसे लिड से कवर करके दो से ढाई मिनट के लिए लो फ्लेम पे छोड़ देंगे। तो एक साइड से हमारे अप्पे अच्छे से पक चुके हैं। अब यहाँ पर थोड़ा थोड़ा सा ऑयल और ऊपर से डाल देंगे और इन अप्पे को यहाँ पर पलट देंगे। तो इनको आपको लो फ्लेम पे ही पकाना है पूरे टाइम के लिए, जिससे हमारे अप्पे अंदर तक अच्छे से पक जाएंगे। तो इसको यहाँ पर हम सारे अप्पे को इसी तरह से पलट देंगे। तो सारे नाश्ते को यहाँ पर हमने पलट दिया। इससे लिड से कवर करके तीन मिनट के लिए वापस से छोड़ देंगे। तो तीन मिनट हो चुके हैं, यहाँ पर हमारे अप्पे अच्छे से पक चुके हैं राइट साइड से। तो यहाँ पर पाँच से छः मिनट लगेंगे एक बैच को यहाँ पर पकने में।
तो अप्पे हमारे कंप्लीट हो चुके हैं, इस तरह से हम निकाल लेंगे। आप इनको चाय चटनी केचप के साथ ले सकते हैं। तो अप्पे हमारे कंप्लीट है। तो आपने देखा एक कटोरी सूजी में हमने इतना सारा nashta बनाकर तैयार किया और बहुत ही हेल्दी और Tasty nashta बनकर तैयार हुआ है। इस तरह से आप सुबह का nashta हो या फिर हो हल्की फुल्की भूख या फिर बच्चों को देना है लंच बॉक्स में कुछ हेल्दी सा Tasty सा, तो इस नाश्ते को आप ज़रूर से बनाएं जो बहुत ही झटपट बनकर तैयार हो जाता है। अगर आज की वीडियो पसंद आई हो तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करें। तो मिलते हैं एक नई रेसिपी में नई वीडियो के साथ। जब तक के लिए thank you so much. अगर आप भी खाना चाहते हैं कुछ हेल्दी सा Tasty सा एक चम्मच ऑयल में बनने वाला nashta, तो एक बार ये रेसिपी ज़रूर से ट्राई करें। तो चलते हैं वीडियो में आगे बढ़ते हैं। वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करें। यहाँ पर हमने एक कटोरी सूजी ली है। अगर आप nashta ज़्यादा बनाना चाहते हैं तो सूजी आप अपनी क्वांटिटी के हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। दो चम्मच हमने यहाँ पर दही लिया है। अगर आपके पास दही नहीं है तो एक चम्मच आप नींबू का रस इसमें ऐड कर दें। एक कटोरी हमने पानी लिया है, यहाँ पर थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करेंगे। तो यहाँ पर पानी में सूजी को अच्छे से हम मिक्स कर देंगे। थोड़ा पानी और इसमें ऐड करेंगे। तो यहाँ पर बस इतने ही पानी की हमें ज़रूरत है, इससे ज़्यादा पानी हम इसमें बिल्कुल भी ऐड नहीं करेंगे। और इस सूजी को यहाँ पर हम पाँच मिनट के लिए कवर करके रख देंगे ताकि सूजी हमारे अच्छे से फूल जाए। तो देखिए यहाँ पर हमें इतना पानी बचा है जो पानी हम बाद में काम में लेंगे इसको, और इसको यहाँ पर लिड से कवर करके पाँच से सात मिनट के लिए छोड़ देंगे। तो यहाँ पर हमने इसको यहाँ पर पाँच मिनट के लिए छोड़ा था, तो पाँच मिनट हो चुके हैं। देखिए सूजी अच्छे से फूल चुकी है। अब यहाँ पर हमने थोड़ी सी वेजिटेबल ली है, टमाटर, प्याज, पत्ता गोभी, हरी मिर्ची। यहाँ पर वेजिटेबल आप अपनी चॉइस के हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। तो यहाँ पर ये सारी वेजिटेबल हम इसमें ऐड कर देंगे। अब कुछ यहाँ पर मसाले ऐड करेंगे। यहाँ पर हमने कच्चा जीरा ऐड कर रहे हैं, नमक स्वाद अनुसार, और यहाँ पर चिल्ली फ्लेक्स ही ऐड कर रहे हैं इसमें, और यहाँ पर थोड़ा सा चाट मसाला ऐड कर रहे हैं। यहाँ पर चिल्ली फ्लेक्स भी हमने इस्तेमाल किया, हरी मिर्ची का भी इस्तेमाल किया है। अगर आपको तीखा कम खाना पसंद है तो आप अपने टेस्ट के हिसाब से इसमें मसाले कम ज़्यादा कर सकते हैं। तो अब जो बचा हुआ पानी था हम इसमें थोड़ा थोड़ा ऐड करेंगे, एक साथ बिल्कुल नहीं ऐड करेंगे। तो जिस कटोरी में हमने पहले पानी बचाया था ये वही पानी है। तो थोड़ा थोड़ा ऐड करेंगे, हमें बैटर को ज़्यादा पतला नहीं करना है। अगर हमने बैटर ज़्यादा पतला कर लिया तो nashta हमारा बिल्कुल भी अच्छा नहीं बनेगा, या तो फिर हमें इसमें सूजी और ऐड करनी पड़ेगी। इसीलिए हम इसमें पानी कम कम ऐड करेंगे। हमने इसमें धनिया भी डाल दिया, धनिया को डाल के अच्छे से मिक्स कर देंगे और यहाँ पर फिर से थोड़ा थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे। तो यहाँ पर मुझे एक कटोरी सूजी में एक कटोरी पानी लग चुका था इसमें। तो अब ये बचा हुआ पानी भी हम इसमें डाल देंगे। बस इसी तरह का बैटर हमें चाहिए, ना ज़्यादा पतला ना ज़्यादा गाढ़ा। तो यहाँ पर आप बैटर देख सकते हैं। तो हमारा यहाँ पर बैटर कंप्लीट है। इसमें बिल्कुल एंड में यहाँ पर दो पिंच हम सोडा ऐड कर रहे हैं। सोडे को डाल के इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे यहाँ पर। तो इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे कि सोडा अच्छे से बैटर में अच्छे से मिक्स हो जाए। अगर आज की वीडियो आपको पसंद आई हो तो वीडियो को ज़रूर से लाइक करें, अपनी फैमिली और फ्रेंड्स में इस वीडियो को ज़रूर से शेयर करें। तो चलिए nashta बनाते हैं। यहाँ पर हमने इस तरह से लोहे वाली कढ़ाई ली है। आप किसी भी फ्राई पैन या तड़का पैन में इस नाश्ते को बना सकते हैं। यहाँ पर थोड़ा सा ऑयल ग्रीस कर देंगे कढ़ाई में और इसमें यहाँ पर थोड़े से तिल, राई और थोड़ा सा जीरा ऐड कर देंगे।
अगर आपको नहीं पसंद है तो आप ये प्रोसेस स्किप कर सकते हैं। अब यहाँ पर एक चम्मच बैटर डाल देंगे और गैस की फ्लेम को हमें बिल्कुल लो रखना है। अब इसको यहाँ पर लिड से कवर करके एक मिनट के लिए छोड़ देंगे। एक मिनट में nashta एक साइड से अच्छे से पक जाता है। तो यहाँ पर देखिए एक मिनट हो चुका है। इसको यहाँ पर हम पलट देंगे। तो इसको यहाँ पर सावधानी से पलटेंगे। काफ़ी सॉफ्ट और नरम nashta है ये। तो ये चम्मच से पलटने में नहीं आ रहा था, इसलिए हमने यहाँ पर दूसरी झाड़ी का इस्तेमाल किया है छोटी का। तो इस तरह से इसको पलट देंगे, थोड़ा सा ऑयल और डाल देंगे इसमें। तो आपने देखा बहुत ही कम ऑयल और बहुत ही कम इंग्रेडिएंट में एकदम हेल्दी nashta बनकर तैयार होता है ये। तो इसी तरह से एक मिनट के लिए और इसको पका लेंगे अलटते पलटते। तो यहाँ पर nashta हमारा अच्छे से कंप्लीट हो चुका है, इसको अलटते पलटते हल्का सा पका लेंगे। तो एक नाश्ते को बनने में आपको यहाँ पर दो दो से ढाई मिनट लग जाएंगे। तो nashta हमारा कंप्लीट है, इसको हम यहाँ पर हम निकाल लेंगे। और इसी तरह से बाकी नाश्ते को भी हम बनाकर तैयार कर लेंगे। तो आपने देखा कि एक कटोरी सूजी और कुछ वेजिटेबल में हमने काफ़ी अच्छा हेल्दी और Tasty nashta बनाकर तैयार किया है। तो दूसरे नाश्ते को हम सेम इसी तरीके से बना लेंगे। तो इसी तरह से बाकी सारे नाश्ते को बनाकर यहाँ पर तैयार कर लेंगे। पूरे टाइम आप गैस की फ्लेम को लो ही रखें। लो फ्लेम पे आप इस नाश्ते को बनाएंगे तो nashta अंदर तक अच्छे से पक जाएगा। तो देखिए nashta हमारा यहाँ पर सारा कंप्लीट हो चुका है। आप इस नाश्ते को चाय चटनी केचप के साथ ले सकते हैं। बहुत ही हेल्दी और Tasty nashta बनकर तैयार हुआ है। इस तरह से बच्चों के स्कूल भी खुल चुके हैं, तो आप इस तरह से बच्चों के लंच बॉक्स में इस नाश्ते को दे सकते हैं। तो अगर आज की वीडियो आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, अपनी फैमिली और फ्रेंड्स में ज़रूर से शेयर करें। और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब करें। आप देख सकते हैं एकदम सॉफ्ट nashta हमारा बनकर तैयार हुआ है। इस रेसिपी के रिलेटेड आपका कोई भी सवाल है तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। मिलते हैं एक नई रेसिपी में नई वीडियो के साथ। जब तक के लिए thank you so much.